हमारे पास एक्सरसाइज 6C है, Differential calculus चैप्टर का नाम है, ये चैप्टर का नाम है curvature. क्या नाम है? Curvature. Six A six B solve कर चुके हैं, नहीं देखे तो वीडियो जाकर देख सकते, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन है इस प्रकार है, y बराबर दे चुका है इस तरीके से क्वेश्चन बोलता है radius of the curvature आपको एट the origin पर आपको दे चुका है zero point four seven one, इस सो डेट बोल रहा मतलब इस तरीके से दिखाना, and that at the point आपको वन थ्री है और ये आपको इन्फिनाइट पर भी होगा। तो चलिए सॉल्व करते इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर वन, नाउ जो कर्व दिया हुआ था उसे हमने लिख दिया, गिवन कर्व देख लीजिए, यहाँ पर y बराबर लिख चुके हैं। डिफरेंशिएशन करते x के रेस्पेक्ट में, आप जब x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो y का वाई वन, एक्स का वन, ये तीन दूना छः एक्स हो चुका होगा, ये आपको थ्री एक्स स्क्वायर, जो नॉर्मल सा डिफरेंशिएशन है। अगेन डिफरेंशिएशन कर दिया, इसी का y का वाई टू हो जाएगा और ये आपको छः, देखिए वन सिक्स है, वन का जीरो हो चुका होगा, छः और माइनस थ्री एक्स, माइनस तीन दूना छः, छः एक्स हो जाएगा। एट द origin question बोल रहा था, पहले आपको ओरिजिन पर चेक करना है तो वाई वन निकाल लीजिए, यहाँ पर आपको जीरो जीरो है ना, तो एक्स के जगह पर जीरो पुट कर दीजिए, ये जीरो ये जीरो, इन दोनों की कहानी खत्म, वन आ चुका है। यहाँ पर आपको छः माइनस छः एक्स है, यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्स के जगह पर जीरो बैठा लेगा, इनकी कहानी खत्म, मात्र आपको सिक्स आ चुका है। आप जानते हैं रो बराबर वन प्लस वाई वन का स्क्वायर बट्टा वाई टू, ठीक है, और इसका आपको whole power three by two, ये आप जानते हैं radius of the curvature निकालने के लिए जब हमको एक्स वाई पॉइंट पता हो, ठीक है, कार्टेशियन फॉर्म में। देखिए y के जगह पर वाई वन के जगह पर वन डाल दिया और वाई टू के जगह पर सिक्स डाल दिया, तो फाइनली आपका आ चुका है इस तरीके से radius of the curvature. जो आपको क्वेश्चन में बोल रहा था radius of the curvature आपको एट इतना बराबर होगा। आप तो चलिए क्वेश्चन में भी ऐसा कह रहा था, तो यहाँ पर आपको zero point four seven one four के ये नज़दीक है, नियरली है। आप देखते हैं एट the point one three पे आपको क्या करना, वन थ्री पॉइंट पर चेक करना, वाई वन वाई टू निकाल लिए वन थ्री पॉइंट पर, वन थ्री समझते हैं ना, हाँ, जो अभी हमको क्वेश्चन में बोल चुका था इट्स आपको वन टू थ्री, ये वाई वन है और ये वाई टू, इसमें आपको वन थ्री पर हम पॉइंट पर निकाल लें तो वाई वन निकला चार और वाई टू निकल गया जीरो। इसमें अब हम आगे देखते हैं। फाइनली देखिए radius of the curvature बराबर आपको जो अभी जो आए वाई वन और वाई टू निकाले तो वो मान पुट कर देना इसमें radius of the curvature. यहाँ पर देखिए वाई टू का मान आपको जीरो है, तो ये आपको फाइनली अब दिख सकता है, ये आपको इन्फिनाइट ही होगा, क्योंकि आपको देखिए ना नीचे जीरो है ना, बिल्कुल ये आपको इन्फिनाइट होगा। आपको क्वेश्चन भी कह रहा था जब वन थ्री पॉइंट रखेंगे तो वो आपको इन्फिनाइट देगा, तो ये आपको दे चुका है। ये क्वेश्चन नंबर वन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है find the radius of the curvature at the origin of the following curves. कहता है radius of the curvature तो निकालना आपको ओरिजिन पर होगा, तब आपको find radius of the curvature, radius of the curvature चाहिए। यहाँ पर देखिए A y square minus x square बराबर एक्स क्यू। यहाँ पे आपको टोटली क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन पहले देख लेते हैं, दो का पहला, ओके।
दो का पहला क्वेश्चन में जो ये आपको कर्व दिया हुआ था उस कर्व को हमने लिख दिया। यहाँ पर देखिए इसको मल्टीप्लाई कर चुके हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद इस तरीके से आ चुका। फाइनली y को अकेला कर लिए, बोले तो वाई स्क्वायर को अकेला कर लिए तो इतना आ चुका है। और यहाँ पर स्क्वायर में आया तो रूट में चला जाएगा, क्योंकि इधर जाएगा तो हाफ बन चुका होगा इसका पावर में, इसलिए रूट लिख देंगे। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर ए प्लस एक्स है। हमने कहा क्या वो देखिए यहाँ पर एक्स बट्टा ए कैसे, रूट ए कैसे हो चुका है, क्योंकि एक्स स्क्वायर में से एक एक्स बाहर आ जाएगा, ये ए है, इसको रूट में लिख सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ये ए प्लस एक्स का whole power one by two कर दिए, क्योंकि रूट है तो रूट लिखिए या फिर वन बाई टू कर दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर जानते हैं आप ए प्लस बी का होल पावर एन, ऐसा फॉर्मूला जानते कभी जानते होंगे। अब देखिए यहाँ पर इसका होता है ए का power n plus N A का पावर एन माइनस वन, फिर b plus n into n minus one factorial two, a का power n minus two, b का पावर दो। तो इस तरीके से आपको फार्मूला होता है, इसको आप सॉल्व भी कर चुके काफ़ी मरतबा ऐसा क्वेश्चन। ओके, अब देखिए फाइनली यहाँ पर कि y बराबर, देखिए ये y बराबर, ये जो क्वेश्चन है ये है y बराबर, हमने क्या किया है यहाँ पर a plus B का होल पावर n है। यस, यदि आपको इस तरीके का क्वेश्चन होता है, देखिए ना ए प्लस बी का होल पावर एन है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये ये साइड में ये जो है ना इसको हम बाहर रहने देते, किसी प्रकार का आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पर देखिए ए का पावर एन मतलब ए का power one by two, n के जगह पर वन बाई टू काम कर रहा है बिल्कुल। तो यहाँ पर वही आपको एन है, यहाँ पर वन बाई टू हो जाएगा, यहाँ पर one by two minus one. Similarly आपको इसी तरीके से आपको चलेगा आगे तक, यहाँ तक लिख देंगे। फिर देखते हैं अब यहाँ पर कि जब y बराबर आपको फाइनली आ चुका है, यहाँ पर रूट ए से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो और अच्छी बात है, रूट ए से और एक्स से भी मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये ए का पावर वन बाई टू और यहाँ पर ए का power one by two cancel हो चुका होगा तो एक्स बच चुका है। यहाँ पर वन बाई टू आप लिखेंगे, यहाँ पर रूट ए से मल्टीप्लाई कर रहे हैं मतलब ए का पावर वन बाई टू यहाँ पर आएगा, बट्टा में आएगा, कहाँ आएगा बट्टा में, एक्स मल्टीप्लाई में आएगा तो ये एक्स स्क्वायर बन चुका होगा। ये आपको टू ए इसलिए बन चुका है क्योंकि ये आपको वन बाई टू जब आएगा तो एक में से आप ये दो घटाइएगा तो आपको माइनस वन बट्टा टू और नीचे से ऊपर गया प्लस वन बट्टा टू, तो आपको टू ए आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर भी आपको वैसा ही होगा, पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेना, मल्टीप्लाई करने के बाद आपको इस तरीके से आ जाएगा। Okay, plus dot dot up to infinity तक चलेगा। नाउ अब चलते बाय मैक्लोरिन्स थ्योरम की ओर। अब मैक्लोरिन्स थ्योरम की ओर जाते तो क्या होता वो देखिए, एफ एक्स बराबर आप जानते हो उसका फार्मूला ही होता है, जब हम मैक्लोरिन थ्योरम पढ़ते थे तब भी F zero plus x F dash zero plus x square by factorial two F double dash zero plus dot dot two, इसी प्रकार ये आपको मैक्लोरिन्स थ्योरम होता है। अब फाइनली आप देख सकते हैं इसका एफ डैश एक्स निकाल लेते, क्या निकालेंगे एफ डैश एक्स, मतलब फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएशन निकालते हैं ना तो वैसा ही, बट यहाँ पर देखिए F dash zero, F dash zero इसलिए क्योंकि हमको ये वाला चाहिए। अब फिर उसके बाद एफ डब एफ डैश जी, यहाँ पर तो एफ जीरो है ना, तो यहाँ पर एफ डैश जीरो फिर एफ डबल डैश जीरो, ये सब चाहिए, मान पुट कर देंगे हमको एफ एक्स निकल जाएगा, बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। एफ डैश जीरो का चक्कर क्या है, ये देखिए वाई वन बराबर y one at origin one, देखिए एफ डैश जीरो का मतलब क्या होता है, जो हमारा फंक्शन होता है उसका डिफ्रेंशिएशन करके उसमें जीरो पुट कर दीजिएगा, वही आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो आपका फंक्शन क्या है, एफ एक्स क्या है, उसमें आपको पुट कर देना, ओके। तो चलिए ये हमारा आपको फाइनली वन आ चुका है जब ओरिजिन पर, मतलब जीरो जीरो पॉइंट जो होता है ना उस पर रख कर देखेंगे। फिर एफ डबल डैश जीरो, तो ये आपको वन बट्टा ए, वन बट्टा ए आ चुका है। कैसे, तो देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन ही देखिए ना, ये वाई बराबर है, देखिए ना ये y बराबर है ना हमारे पास, इसी को फंक्शन है हमारा ये, ये y बराबर है। सबसे पहले f dash, f dash x निकाल, एफ डैश जीरो लेंगे तो यहाँ पर तो सबसे पहले एफ डैश लेंगे तो एक्स का तो वन चुका होगा, बाकी जहाँ पर भी होगा देखिए ना बाकी एक्स का तो वन हो चुका होगा ना डिफ्रेंशिएशन, यस। और ये सब जो होगा two x three x square, ये सब कुछ ना कुछ नंबर में होगा, इसके जगह पर जीरो पुट करेंगे, एक्स के जगह ओरिजिन पर ले रहे हैं, एक्स के जगह पर जीरो, खाली हमारे पास ये बच चुका होगा जो वन हो चुका होगा वही। अब एफ डबल डैश वापस से हम इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं डबल डैश में, डबल डैश में, तो ये तो वन हो चुका होगा तो ये जीरो, ये आपको टू एक्स रहा होगा तो ये आपको डायरेक्टली एक्स बचेगा तो वन बट्टा टू ए, तो टू ए ऊपर होगा तो टू से टू कैंसिल, वन बट्टा ए। नहीं समझ में आया आपको समझ में आ जाएगा। इसका जो है ना पहले एफ डैश जीरो निकाल लीजिए, इसका एफ डबल डैश जीरो खुद से निकालिए, आपको समझ में आ जाएगा। Finally y two at origin one बट्टा ए, क्योंकि ये वाई टू आपको आ चुका वन बट्टा ए ओरिजिन पर जब लिए तो, क्योंकि ओरिजिन पर लेंगे तो एक्स वाला जो भी होगा वो गायब हो जाएगा, बिना एक्स वाला आपके पास रहेगा। तो आपको फाइनली आपको इतना क्वेश्चन में ये क्वेश्चन का इतना भी आ चुका। आगे इसमें देख लेते हैं, देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन देख सकते हैं कि हेंस रो बराबर वन प्लस वाई वन का whole power three by two, ये वाई टू। देखिए यहाँ पर आपको करना है क्या, ये वाई वन का मान हमने डाल दिया और वाई टू का मान डाल दिया। अभी वन बट्टा ए वाई टू का मान निकाल लेते हैं, वाई वन का मान वन निकाल लेते हैं, दोनों पुट कर दिया, वन वन टू, टू का पावर थ्री बाई टू, आपको देखिए यहाँ पर आपको ए आ चुका है। तो फाइनली आपके पास इस तरीके से आ चुका है। ये आपको radius of the curvature है। यहाँ पर जान सकते हैं हम लोग क्या कि आपको टू का पावर थ्री बाई टू को लिख सकते हैं टू रूट टू ए, तो आपके पास इतना आ चुका है। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर टू है, three x square plus x y plus y square minus four x और बराबर जीरो। यहाँ पर जो कर्व दिया था उसे पहले लिख लिया। To find equation of tangent at origin, सबसे पहले हम जो है इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट लेंगे एट ओरिजिन पर। Lowest degree of term in the curve बराबर जीरो। देखिए इसमें जो होगा जिसका लोएस्ट डिग्री होगा, लोएस्ट डिग्री का मतलब आपको जो कम पावर डिग्री वाला होगा उसको हम पहले लेंगे और उसे जीरो के बराबर करेंगे, ओके। तो ये तो पहला कंडीशन आपको समझ में आया। यहाँ पर देखिए फोर एक्स बराबर जीरो, ये यही क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर लोएस्ट डिग्री वाला ये है, है ना, तो इसीलिए तो यहाँ पर x बराबर जीरो होगा तो टेंजेंट जब x बराबर जीरो होता है ना तो फिर आपको जो टेंजेंट जो बनेगा वो y axis पर बनेगा। कहाँ बनेगा, y axis पर। तो आपको जो फार्मूला लगाना पड़ेगा, देखिए आप तो वैसे थ्योरी पढ़े होंगे तो आपको टेंशन बिल्कुल होगा ही नहीं, बट फिर भी मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ वो आप देख लीजिए, नहीं देखने की इच्छा है फिर भी देखिए।
जब tangent x x x axis पर हो तो एक्स स्क्वायर बट्टा टू वाई यूज करेंगे। यदि आपको टेंजेंट आपको जो होता है वाई एक्सिस पर हो तो आपको क्या करना है, वाई स्क्वायर बट्टा टू एक्स का यूज करना है। जब हम यही बनाएंगे क्वेश्चन तो वहाँ पर, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन में ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। फिर पोलर के लिए आएगा तो पोलर के लिए देखेंगे नेक्स्ट टाइम, पहले अभी जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर तो फाइनली आपके पास जो आ चुका है गिवन कर्व का इतना, इसमें क्या कहता है आपको, जो आपको लाना है क्या है, आपको वाई स्क्वायर बट्टा टू एक्स ये लाना है, नहीं इस रूप का आ जाएगा तो इसके जगह पर आप रो लिख सकते हैं, यही रो का फार्मूला होता है। या फिर ज़्यादा से ज़्यादा टू एक्स बट्टा वाई स्क्वायर आ जाए तो वन बट्टा रो हो जाएगा, किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा ये, ठीक है। तो ये आपको समझ में आना चाहिए। तो देखिए हम जो इसमें क्या करते हैं, टू एक्स से सब में भाग देते हैं, कितना से भाग दे रहे हैं, टू एक्स, ओके। और यहाँ पर टू एक्स से भाग देने का चक्कर क्या होता है कि ये थ्री एक्स स्क्वायर ये कट चुका होगा नीचे वाला पॉइंट, ओके। ये देखिए ये आपको नीचे एक्स वाई है तो एक्स एक्स कैंसिल हो चुका होगा, ये वाई बट्टा टू, फाइनली आपके पास इस तरीके से आ चुका होगा। अब इसमें क्या करना है, लॉग लगा देना है, क्या लगा देना, लॉग, सॉरी लॉग बोले लिमिट, लिमिट लगा देना as theta x tending to zero and y tending to zero, okay. Zero zero point पर मतलब ओरिजिन पर लेना, इसीलिए क्वेश्चन ही आपको जो है ना ये ओरिजिन के लिए। यहाँ पर देखिए लिमिट को जब जोड़ में हो तो उसे अलग कर सकते हो, कोई मुश्किल नहीं, अलग अलग ही लिखेंगे तो और अच्छा होगा सोल्यूशन बनाने में। थ्री एक्स बट्टा टू आपके पास limit x tending to zero y बट्टा टू, मतलब सब में लिमिट लगा चुके हैं, x tending to zero y tending to zero. देखिए ये आपको जो है ये आपको जीरो बन चुका है सर, क्यों? क्योंकि एक्स के जगह पर जीरो पुट करिएगा जीरो, वाई के जगह पर जीरो पुट करिएगा जीरो, वाई के जगह पर जीरो, एक्स के जगह पर जीरो। नहीं, ये फार्मूला होता है, ये फार्मूला के जगह पर आप डायरेक्टली रो डाल सकते हैं। क्या डाल सकते हो, रो। देखिए ना ये रो का फार्मूला होता है, radius of the curvature देख लीजिए। तो यहाँ पर radius of the curvature rho, यहाँ पर आपको two, rho minus two equal to zero. अब देखिए यहाँ पर रो का मान आपको जो आ चुका है radius of the curvature two आ चुका है। इस तरीके से जो है हम इसे फाइंड कर पाए, कितने ही आसानी से कर लिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, four x square minus three x y plus y square minus three y equal to zero. यहाँ पर गिवन जो कर्व था हम उसे नोट कर लिए to find the equation of the tangent at origin. Origin के लिए काम कर रहे हैं, lowest degree of the term in the curve बराबर जीरो। जो लोवेस्ट डिग्री होता है इस गिवन इक्वेशन का, या फिर क्वेश्चन ही है उसी को तो गिवन लिखते हैं ना, जो दिया हुआ इक्वेशन होता है उसका जो क्या करना है उसके टर्म को आपको जीरो के बराबर करना। लोवेस्ट डिग्री वाई का पावर वन है तो ये वाले को आपको क्या करना है जीरो के बराबर कर देना। फाइनली आपको जब वाई के बराबर जीरो करते हैं तो ये आपको टेंजेंट जो बनेगा एक्स उल्टा बनता है, एक्स एक्सिस पर बनता है, ओके। यदि एक्स एक्सिस एक्स बराबर जीरो तो वाई एक्सिस पर बनेगा। यहाँ पर गिवन the curve B, अब जो कर्व दिया उसे नोट कर लिए dividing by two y. Sir आप टू वाई से क्यों डिवाइडेड करें, क्योंकि हमें जो है इस रूप का आ जाए या फिर टू वाई बट्टा एक्स स्क्वायर, फिर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये वन बट्टा रो हो जाएगा, ये आपको डायरेक्टली रो होता है। तो इस तरीके से आपको आ ही जाना चाहिए, नहीं आएगा तो आपको मुश्किल आता जाएगी। देख लीजिए यहाँ पर चार एक्स स्क्वायर बट्टा टू वाई, और सब में टू वाई से डिवाइड कर, जिसको कटना था वो कट गया। अब फाइनली आपके पास इस तरीके से बच चुका है एक्स स्क्वायर बट्टा टू वाई की जगह पे आप रो लिख सकते हैं, इसीलिए कोई टेंशन नहीं होगा जब लिमिट लगा देंगे तो। लिमिट लगा दिए, इसको लिख दिए इस प्रकार। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये चार आपको कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर बट्टा टू वाई का आपको क्या हो जाएगा, रो हो जाएगा। यहाँ पर आपको थ्री एक्स बट्टा टू का जीरो, ये भी जीरो एंड आगे वाला भी टर्म, ये वाला टर्म जीरो, कांस्टेंट वाला थ्री बाई टू, ठीक है। अब चलते इसमें आगे, जब चार रो बराबर तीन बट्टा दो तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा तो चार का प-, रो बराबर आपको तीन बट्टा आठ हो जाएगा, जो radius of the curvature है।